नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र अर्थसंग्रह की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूँ। पिछले पाठ में हम लोगों ने शाब्दी भावना को देख लिया था, इस बार हम लोगों को आर्थी भावना को देखना है। तो बताइए आर्थी भावना क्या है? पुरुष की प्रवृत्ति ही आर्थी भावना है। पुरुष की प्रवृत्ति ही क्या है और शाब्दी भावना क्या है? पुरुष की प्रवृत्ति को उत्पन्न करने वाला जो व्यापार, वो प्रवर्तना रूप है, प्रेरणा रूप है, जो कि वेद वाक्य में शब्द में होता है और लौकिक वाक्य में आचार्य इत्यादि के अंदर होता है, गुरुजनों के अंदर होता है।
ये प्रवर्तना रूप है।
उसके द्वारा प्रवृत्ति पैदा होती है, यानी आर्थी भावना पुरुष के अंदर, और फिर पुरुष जो है क्रिया करता है, प्रवृत्ति यानी उत्साह, और फिर पुरुष क्रिया करता है, यागादि क्रिया करता है, जलानयन, गवानयन इत्यादि क्रियाओं को, गाय को लाता है, जल को लाता है, याग इत्यादि करता है। बात स्पष्ट है। अब कहते हैं कि उसी आर्थी भावना का लक्षण यहाँ पर बता रहे हैं। ठीक है, क्या बता रहे हैं?
प्रयोजन इच्छा जनित क्रिया विषय व्यापार आर्थी भावना।
विषय व्यापार आर्थिक भावना।
चलिए, आर्थी भावना क्या है? तो प्रयोजन इच्छा, प्रयोजन इच्छा अलग अलग लिख दिया है, कोई बात नहीं। प्रयोजन इच्छा जनित क्रिया विषय व्यापार आर्थी भावना, क्योंकि पीछे कहा था कि शाब्दी भावना में आर्थी भावना का किस रूप में अन्वय होता है? साध्य के रूप में अन्वय होता है। वहीं पर बोला था वक्ष्यमाण अंशत्रियोपेता, यानी कि आगे कहे जाएंगे तीन अंश, उन अंशों वाली आर्थी भावना। तो यानी कि आर्थी भावना में भी तीन अंश होते हैं। बात समझ में आ गई कि नहीं? अब देख लेते हैं लक्षण को। प्रयोजन क्या है? तो प्रयोजन है स्वर्ग।
फल।
प्रयोजन क्या है? स्वर्ग। अथवा प्रयोजन क्या है?
कार्य में प्रवृत्ति।
पशु, पशु। अथवा प्रयोजन क्या है? पुत्र। ये सब क्या है? स्वर्ग, पशु, पुत्र इत्यादि क्या है? ये सब प्रयोजन है। इन प्रयोजनों की, प्रयोजनों की इच्छा, पशु की इच्छा, स्वर्ग की इच्छा, पुत्र की इत्यादि की इच्छा के कारण, इच्छा के द्वारा जो जनित, जनित यानी
इच्छा।
उत्पन्न
उत्पन्न हुआ, जो क्रिया के विषय में जो व्यापार, क्रिया के
विषय में जो
तो देखो ध्यान देना, प्रयोजन की इच्छा से जनित माने पैदा हुआ, क्रिया नहीं पैदा हुई।
क्रिया
पहले क्रिया के विषय में क्या पैदा हुआ? व्यापार पैदा हुआ, फिर उस व्यापार से क्या पैदा हुई? क्रिया। समझो इस बात को, जनित कौन हुआ? तो जनित यानी पैदा, प्रयोजन की इच्छा से, प्रयोजन की जनित यानी पैदा हुआ कौन?
इच्छा से
व्यापार। वो व्यापार को ही हम कहते हैं प्रवृत्ति। क्या कहते हैं?
प्रवृत्ति
तो प्रयोजन की इच्छा से जनित क्या है? व्यापार यानी प्रवृत्ति।
व्यापार क्रिया।
व्यापार माने क्रिया नहीं, व्यापार माने यहाँ प्रवृत्ति लेना है। क्या लेना है? उत्साह। भाई प्रयोजन की आपको जब इच्छा होगी, फल की इच्छा होगी,
क्रिया लग रही है।
नहीं नहीं वो मैं बता रहा हूं, प्रयोजन की इच्छा से जनित कौन लेना है?
व्यापार।
व्यापार लेना है। व्यापार यानी उत्साह, प्रवृत्ति।
प्रवृत्ति।
पुरुष की प्रवृत्ति क्यों होती है? इच्छा से। नहीं समझे?
हम्म
क्योंकि इच्छति ततः यतते, जो इच्छा होती, इच्छा से जन्य क्या होता है? प्रयत्न होता है। उसी को कुछ लोग प्रयत्न कहते हैं। क्या कहते हैं? कुछ लोग क्या कहते हैं? प्रवृत्ति। कुछ लोग क्या कहते हैं? उत्साह। ये सब क्या है? समान है यहाँ पर। और ये सब क्या है? क्रिया के विषय में ये व्यापार है। इन व्यापारों से क्या पैदा होती है? क्रिया पैदा होती। इन व्यापार से पैदा होती है क्रिया। प्रयोजन की इच्छा से जनित मने पैदा हुआ व्यापार। व्यापार क्या है? प्रयत्न, प्रवृत्ति, उत्साह। और उससे क्या पैदा होती है? क्रिया। याग आदि, याग आदि क्रिया। समझे कि नहीं? मतलब किसी को पहले प्रयोजन की इच्छा होती है, फिर उसके बाद उसके अंदर उसके लिए प्रवृत्ति पैदा होती, उत्साह, प्रयत्न पैदा होता है, उसी को हम कहते हैं व्यापार।
प्रयोजन कब आता है?
सबसे पहले प्रयोजन का ज्ञान होता है, फिर प्रयोजन की इच्छा होती है, फिर प्रयोजन माने फल को पाने के लिए उसके अंदर, पुरुष के अंदर प्रवृत्ति उत्साह पैदा होता है। और फिर वो क्या करता है, उस प्रवृत्ति उत्साह के कारण क्रिया पैदा होती है। तो क्रिया के विषय में उसको पहले क्या होती है? प्रवृत्ति होती है कि भाई मैं भी याग करके स्वर्ग को प्राप्त करूं। तो ये क्रिया के विषय में क्या हुई? उसको प्रवृत्ति हुई, उत्साह, यत्न पैदा हुआ पहले आत्मा में उसकी। समझे कि नहीं? इसी को हम प्रवृत्ति, उत्साह, प्रयत्न को ही आर्थी भावना कहते हैं। क्रिया नहीं आर्थी भावना, ये बात समझ लीजिएगा। आर्थी भावना कौन है? पुरुष की प्रवृत्ति, उत्साह, प्रयत्न। कौन नहीं है? क्रिया नहीं है। वो क्रिया क्या है? व्यापार। जो क्रिया के विषय में जो व्यापार है, क्रिया भी व्यापार है, ऐसा नहीं कि क्रिया व्यापार नहीं है, दोनों व्यापार ही हैं, लेकिन दोनों व्यापारों में अंतर है।
कि जो पहले है वो है प्रवृत्ति उत्साह प्रयत्न जो पुरुष के अंदर होता है और जो कि प्रयोजन की इच्छा से जनित होता है, प्रयोजन की इच्छा से फल पाने की इच्छा से वो पैदा होता है। और फिर उससे क्या होती है? क्रिया। तो क्रिया विषय व्यापार माने क्रिया का वो कारण है व्यापार। जो प्रवृत्ति उत्साह प्रयत्नार्थी भावना है वो क्रिया का क्या है? कारण है। क्रिया का विषय यानी क्रिया का कारण है वो, उसके कारण क्रिया पैदा हो रही है। समझे कि नहीं? आगादि क्रिया, जलाने इत्यादि क्रिया, ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो क्रिया का वो आ, ये समझ में आ गया कि नहीं? अब वो व्यापार किसका रहता है? वो पुरुष का रहता है। किसका रहता है? कौन से पुरुष का? दो पुरुष हैं, बताओ कौन से पुरुष का? प्रयोज्य पुरुष का। किस पुरुष का रहता है वो? एक होते प्रयोजक, प्रयोजक या तो वेद होगा और या फिर आचार्य गुरु इत्यादि होगा, प्रयोजक। और जो काम करवा रहा है, और प्रयोज्य जो होगा काम कर रहा है, उसके अंदर प्रवृत्ति पैदा हो रही, फिर वो क्रिया कर रहा है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो प्रयोज्य जो पुरुष है उसके अंदर वो व्यापार रहेगा, उसके अंदर प्रयत्न प्रवृत्ति उत्साह आर्थी भावना पैदा होगी। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? अब यहाँ पर एक समस्या क्या है कि आ, ये आर्थी भावना हर जगह होती, हर जगह मतलब किसी भी लकार में, हर जगह यानी क्यों? क्योंकि आर्थी भावना को कौन कहता है? आख्या तत्व।
तत्व।
आख्या तत्व का मतलब होता है दस लकार।
आख्या तत्व का शाब्दिक अर्थ क्या है?
हाँ देखो, आख्या तत्व दस लकार साधारणम लिखा था ना, आख्या तत्व कहाँ रहता है? दसों लकारों में साधारण रूप से रहता है। आख्यात कहते हैं तिंग को, किसको कहते हैं? और आख्या तत्व यानी तिंग तो, और तिंग एक प्रत्याहार है, तिप्तसी सिप्तस्था से लेकर के इट वही महिंग तक। तो इसलिए तिंग तो जो है वो वो क्या, तिंग तो का मतलब क्या है? सारे अठारह प्रत्यय। तो वो तो भैया सभी लकारों में होते हैं कि नहीं? कोई भी लकार होगा उसमें तिंग तो रहेगा कि नहीं? आख्या तत्व तो रहेगा कि नहीं? तो दसों लकारों में हो गया कि नहीं हो गया? बस लिंग तो सिर्फ लिंग में ही रहेगा, विधिलिंग आशीर्लिंग में वो वहीं रहेगा, लेकिन जो तिंग तो है, ये ध्यान देना, ये क्या है? ये तिंग तो है आख्या तत्व, ये दसों लकारों में रहेगा कि नहीं? क्योंकि दसों लकारों में जो है वही तिंग प्रत्यय होते हैं। सो समझ आ गया कि नहीं? तो आर्थी भावना कहाँ रहती है? तिंग तो यानी दसों लकारों में रहती है, और शाब्दी भावना सिर्फ लिंग लकार में या लोट या तब्यत इत्यादि वो कुछ खास हैं उन्हीं में रहती है। लोट भी तो आता है लिंग अर्थ में, इसलिए वहां भी रहती है। लेकिन आर्थी भावना तो तरथो गच्छति कहेंगे यहाँ भी है, रामः ग्रामम गच्छति कहेंगे यहाँ भी आर्थी भावना है, क्योंकि प्रवृत्ति तो यहाँ भी हो रही है, वहां प्रवृत्ति भी है और प्रवृत्ति का कारण जो शाब्दी भावना है वो भी है।
वहाँ पे क्या अर्थ वो होगा? गच्छेत
और क्या, गच्छे रामः ग्रामम गच्छेत,
तो वहाँ पे।
क्या होगा?
तो वहाँ पर वहाँ पर जो है, जो माने शाब्दी भावना भी है और हाँ वहाँ पर राम जा भी रहा है, राम के अंदर प्रवृत्ति भी हो रही, वो तो राम के अंदर तो प्रवृत्ति भी हो रही और वहाँ प्रवृत्ति के अनुकूल शब्द का भी प्रयोग किया जा रहा है किसी गुरु इत्यादि के द्वारा।
आरती भी है। वो तो सोलह है वो तो। शाब्दी भावना शाब्दी भावना को कैसे समझेंगे यहाँ पे?
ऐसे समझेंगे कि वहाँ सिर्फ़ क्या राम के अंदर प्रवृत्ति ही हो रही है? क्या उस प्रवृत्ति का जनक कोई प्रेरणात्मक व्यापार कहीं नहीं हो रहा है क्या वहाँ पर?
किसी ने आज्ञा दी हो उसको।
रामा ग्रामं गच्छति वे।
राम ग्रामम गच्छेत, ये किसी गुरु आचार्य इत्यादि का वचन है।
हाँ।
राम गाँव को जाए,
तो प्रवृत्ति तो यहाँ भी हुई है, इसलिए आरती भावना भी है।
प्रवृत्ति है यहाँ, आरती भावना है।
यहाँ पे कैसे प्रवृत्ति मान सकते हैं?
कहाँ पर?
क्योंकि उसने तो आज्ञा का पालन किया है ना। अब जैसे राम गाम
तो राम के अंदर प्रवृत्ति नहीं हुई क्या? राम के अंदर प्रवृत्ति हुई कि नहीं हुई?
तो गुरुजन आज्ञा से हुई, वो तो अपनी नहीं है।
हाँ तो क्या हुआ? अपनी से क्या मतलब? प्रवृत्ति हुई कि नहीं हुई? और राम ग्रामम गच्छति में
लेकिन उसका कोई प्रयोजन थोड़ी सिद्ध हो रहा है उसका राम का।
प्रयोजन किसका नहीं सिद्ध हो रहा है?
राम का। क्योंकि प्रयोजन तो
भाई ऐसा थोड़े बिना प्रवृत्ति बिना प्रवृत्ति वो गुरु का प्रयोजन, वो रामों को प्रयोजन है, वो अन्य वो भाई जो गुरु का वही शिष्य का भी प्रयोजन है।
क्रिया ही प्रयोजन
है।
अरे ऐसा ही है, गुरु के प्रयोजन वही तो शिष्य का भी प्रयोजन है।
नहीं गमन ही प्रयोजन।
क्या बात
नहीं, गमन प्रयोजन नहीं, गमन तो क्रिया है।
अच्छा गमन ही
उस क्रिया से कुछ सिद्ध होना चाह रहा होगा भाई गुरु।
वो उसमें उस जो प्रवृत्ता है, जो प्रवृत्त हो रहा है, उसकी क्या सिद्धि है?
राम खाने के लिए गाँव जाए, अब बताओ, राम, नहीं नहीं,
खाने के लिए क्यों जाए? राम गाय गा, गाय ले गा, गामानयन क्रिया कर रहा है वो।
भंडारे के लिए गाँव है।
और क्या तो लाएगा तभी ना उससे, तभी तो दूध निकलेगा, तभी तो दूध को पिएगा, तभी उसकी भूख मिटेगी।
गा माने और गाय दूध नहीं देती, वो बिना दूध देने वाली गाय है।
कोई नहीं लाएगा, उसको पुण्य मिलेगा, लाएगा गाय को खाना खिलाएगा। तो प्रयोजन प्रयोज प्रयोजन बनाने में कोई दिक्कत थोड़ी है, बहुत प्रयोजन तो बहुत बन जाएँगे।
गुरु की आज्ञा मान रहा है तो उसे पुण्य मिलेगा इसलिए गुरु की आज्ञा मान रहा है।
प्रयोजन तो हर जगह होता है, सुख प्रयोजन होता है हर जगह, सारी क्रियाओं का प्रयोजन क्या है, सुख।
तो गाय लाने में क्या सुख होगा
वो कुछ घूम घाम करके निकल आए, पूर्ण पूर्ण से सुख। आगे चलो, ये समझ गए कि नहीं? आगे बढ़ो। तो रामा ग्रामम गच्छेत, यहाँ पर क्या है? रामा ग्रामम यहाँ क्या है?
अच्छे।
यहाँ प्रेरणा भी है, शाब्दी भावना भी है जो राम के अंदर प्रवृत्ति को पैदा करा रही है।
अच्छा अगर प्रश्न आता है कि रामम रामम गच्छेत में शाब्दी भावना है, आरती भावना है तो फिर
नहीं नहीं, ऐसा प्रश्न आएगा ही नहीं है, दोनों है तो क्यों आएगा ऐसा? अब जब बनाने वाला कोई जो है अच्छा हो तो फिर कर सकता है ऐसा प्रश्न भी। <coughs> समझ गए कि नहीं? बनाने वाला यदि अच्छा होगा तो ऐसा प्रश्न कर भी सकता है। अच्छा होगा मतलब क्या है? विद्वान होगा। विद्वान होगा मतलब यहाँ कौन सी लक्षणा है? यहाँ कौन सी लक्षण? उपकृतम बहुतत्र किम उच्यते, यही वाली विपरीत लक्षणा है यहाँ पर।
बहुत
arthsangrah
यहाँ पर क्या है?
बहुत उपकार किया।
वही वाली लक्षणा है यहाँ पर। चलो आगे। तो साच,
जीवे शतम शरद।
साच, साच माने वह आर्थी भावना, साच माने वह आर्थी भावना। ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
एक बार प्रयोजन इच्छा से जनित जो व्यापार
प्रयोजन स्वर्ग, पशु, पुत्र इत्यादि की इच्छा से उत्पन्न, जनित माने उत्पन्न, जो व्यापार, कौन सा व्यापार?
जो व्यापार।
प्रयत्न, पुरुष की प्रवृत्ति, पुरुष का उत्साह, पुरुष का प्रयत्न रूपी व्यापार, ऐसा व्यापार जो क्रिया विषय हो, यानी क्रिया का जनक हो।
ऐसे व्यापार से जन्य की क्रिया नहीं कर सकते।
व्याप, नहीं नहीं, क्रिया विषय व्यापार, यानी क्रिया का जनक व्यापार। क्रिया का विषय यानी
क्रिया से पहले होने वाला जो व्यापार है वो
मैं जनित हो गया व्यापार
जनित तो प्रयोजन की इच्छा से जनित है, जनित यानी उत्पन्न है।
जो प्रवृत्ति रूप व्यापार।
वो तो ठीक है।
उत्पन्न कौन है? व्यापार। और जो कि क्रिया का क्या है? विषय यानी जनक है। क्रिया का वो उत्पादक है।
विषय माने जनक है लेना
विषय का मतलब यहाँ सरल भाषा में बता दे रहा हूँ, जनक। समझे कि नहीं? तो क्रिया का विषय यानी जनक हो, जनक माने पैदा करने वाला।
क्रिया का जनक
कौन सी क्रिया? यागादि क्रिया को पैदा करने वाला। व्यापार माने पुरुष की प्रवृत्ति, उत्साह, प्रयत्न, उसी से यागादि क्रिया पैदा होती है।
हो गया वहाँ पे या करने के लिए प्रवृत्त ही हुआ है खाली?
पहले प्रवृत्ति होगी, फिर क्रिया भी होगी, सामान्य बात है तो।
प्रवृत्त हो गया अब क्रिया करने लगा फिर।
अब क्रिया करेगा उसके बाद। जब क्रिया करेगा तो फिर प्रयोजन सिद्ध होगा।
स्वर्ग आदि फल मिलेगा उसको।
साच, और वह जो है आर्थी भावना, और वह जो, ये समझ गए कि नहीं?
जी।
चलो तो ठीक है। अब कहते हैं कि जो आर्थी भावना है वो पता कहाँ से चली भैया? आर्थी भावना कहाँ से पता चलती है? तो कहा आख्यातत्वांशेन उच्यते। किस अंश के द्वारा?
आख्यातत्वांशेन
अभी बताया था ना आख्यातत्व यानी तिंग तो।
जी।
तिंग तो कहाँ रहता है?
तिंग में।
तिंग माने दसों लकारों में। तो इसीलिए आख्यातत्व जो अंश है वो कहाँ रहेगा?
दस लगा सात
तो दसों लकारों में सा माने वह अर्थी भावना उच्चते माने कही जाती है।
जाई।
ये समझ गए कि नहीं? जैसे पचती हम कहते हैं तो बोध क्या होता है? पाकं करोति, गच्छति कहते हैं तो गमनं करोति। यहाँ हर जगह पर पुरुष की प्रवृत्ति अनुभूत हो रही है कि नहीं? हर जगह पर पुरुष की प्रवृत्ति का अनुभव हो रहा है कि नहीं? बोलो भाई, ये बात समझ में आई कि नहीं आई?
जी। जी।
क्योंकि देखो, पचती कहा हमने, क्या कहा?
पचती।
पचती।
पाकं करोति।
तो पचती कहने से किसका बोध हो रहा है? पाकम करोति। पाकम
करोति।
तो यहाँ पर पाकम जो है वो पाक माने पकाना, वो तो पच धातु का अर्थ है, वो तो पच धातु का अर्थ है।
वो कर्म है।
लेकिन ये जो करोति है, ये किसका अर्थ है? ये ती का अर्थ है।
ये ती का।
और करोति मतलब होता है क्रिया, करोति माने कृति, और कृति ही प्रयत्न, कृति ही तो प्रयत्न है भाई, पढ़े हैं ना न्याय में।
जी। जी।
तो कृति ही क्या है? प्रयत्न है, प्रवृत्ति है, उत्साह है। तो पचती में पच धातु का अर्थ है पाक माने विकलिति, और ती का अर्थ क्या है? करोति।
करोति।
ती प्रत्यय जो है ना, तिंग है, आख्यात है, वो उसका अर्थ क्या है? करोति। करोति मतलब कृति, क्रिया, नहीं समझे? व्यापार, भावना।
जी।
कौन सी भावना? आर्थी भावना। ये समझ गई कि नहीं? प्रतीत होती है हमको। किसके द्वारा? ती प्रत्यय के द्वारा। ती प्रत्यय किसकी प्रतीति होती है? करोति की। करोति यानी क्रिया, भावना, व्यापार। कौन सा व्यापार वो? पुरुष की प्रवृत्ति रूप आर्थी भावना। ये प्रतीत होती है हमको। और पच धातु से किसकी प्रतीति होती है? पाकम की, माने पच पकना। समझे कि नहीं? तो पचती में दो अंश हैं, पच और तो पच का अर्थ क्या है?
ती पाक करोति।
पाक और ती का अर्थ है करोति। करोति यानी क्रिया। क्रिया मतलब व्यापार, भावना। कौन सी भावना? आर्थी भावना, यानी पुरुष की प्रवृत्ति, पुरुष के अंदर की कृति, पुरुष के अंदर का उत्साह। ये हमको पचती में तीसे प्रतीत हो रहा है कि नहीं? और जब हम यजेत कहते हैं तो यज धातु का अर्थ है याग, और तो प्रत्यय का अर्थ क्या है? दोनों है। ता माने प्रवर्तना भी है और ता माने प्रवृत्ति भी है।
प्रवृत्ति भी है।
पुरुष की प्रवृत्ति भी तो प्रत्यय का अर्थ है, और जो जो
अच्छा यजेत में फिर शाब्दी भावना आरती भावना दोनों हो जाएगी।
दोनों है वहाँ, तो प्रत्यय दोनों को कह रहा है वहाँ। शाब्दी भावना को भी, जो वेद के अंदर जो प्रेरणा है,
फिर गुरुजन आदि या वेद आदि की जो आज्ञा है फिर उसको माने या फिर स्वयं की प्रवृत्ति को माने वहाँ पे?
भाई वहाँ तो गुरुजन की आज्ञा कारण ही प्रवृत्ति पैदा हो रही है, और क्या वहाँ स्वयं से थोड़े पैदा हो रही। समझ गई कि नहीं? तो वहाँ तो माननी ही पड़ेगी।
सीधे शाब्दी भावना मानेंगे वहाँ पे।
वहाँ पर प्रत्येक कह रहा है ना, शाब्दी भावना का अनुभव नहीं होता क्या वहाँ? तो फिर तो मानना ही पड़ेगा। यदि अस्मात् शब्दान नियमतः प्रतीयते तत्तस्य वाच्यम, अभी आया था, जो जिस शब्द से नियम से प्रतीत हो उसका वाच्य होता है, यथा गो शब्द से गोत्वम। समझे कि नहीं? तो वहाँ पर शाब्दी भावना भी है और प्रवृत्ति रूपी आर्थी भावना भी है। ये समझ गए कि नहीं? एक ही तो वहाँ लिंगत्वेन रूपेण शाब्दी भावना को और आख्यातत्वेन रूपेण भावना को कहता है, आर्थी भावना को कहता है। समझ गए कि नहीं? चलो अब पचती में लेकिन ती प्रत्यय है, सिर्फ आख्यातत्व अंश ही है यहाँ, तो लिंग तो नहीं है, तो यहाँ सिर्फ आर्थी भावना प्रतीत होगी, जो कि करोति शब्द से हमको पता चल रही है। पच धातु का अर्थ है पाक। पच कैसे रहता? पच कहाँ रहता ही नहीं कहीं पच,
भोजनम पच।
वो वहाँ प्रति प्रत्यय है, वहाँ उसी पर रहता, उसका लुक हो जाता है, और यह जो बचा हुआ है वो लुप लुप्यमान अर्था विधाई लोप हुए के अर्थ को बताएगा, वो ऐसा कोई दिक्कत नहीं वहाँ। समझ गए कि नहीं? चलो तो आख्यातत्व अंश के द्वारा जो है वो आर्थी भावना उच्चते माने कही जाती है। ये समझे कि नहीं समझे? हम्म,
ये तो और पढ़ना पड़ेगा।
क्या समझ में नहीं आया? आख्यात सामान्य से व्यापार वाचित्वात्, सामान्य रूप से जितना भी आख्यात है सब किसका वाचक होता है? व्यापार का वाचक होता है। नहीं समझे? आख्यात सामान्य माने सारा सा, सारा आख्यात जितना भी तिंग है, तिंग तिंग आख्यात कहते हैं तिंग प्रत्ययों को।
आख्यात मतलब क्या? ठीक है।
आख्यात माने डरना नहीं, आख्यात माने तिंग प्रत्यय।
ठीक है।
तो तिंग प्रत्यय कौन होते? तिप्तस जी से लेके और वहीं तक वो दसों लकारों में रहते हैं।
दस
तो सा, सामान्य मतलब सारा आख्यात जितना भी तिंग है वो व्यापार का वाचक होता ही है।
होता ही है।
तो वो कौन से व्यापार का वाचक होता है?
आर्थी
तो भैया आर्थी भावना का वाचक होता है। और लिंग और लोट इत्यादि में वो शाब्दी भावना का भी वाचक हो जाता है, तो कोई दिक्कत थोड़ी उसमें। चलो वहां महसूस होता है, उस वो अर्थ हमको प्रतीत होता है, इसीलिए वो उसका वाचक हो जाता है।
तिंग आर्थी
तो साच माने वह जो आर्थी भावना है वह आख्यातत्व अंश के द्वारा कही जाती है, क्योंकि आख्यात सामान्य माने सारा जो आख्यात है, सारा तिंग है, वो व्यापार का वाचक होता है।
होता है।
समझ गए कि नहीं? समझ गए कि नहीं? वो व्यापार का वाचक होता है, ये समझ गए कि नहीं?
हाँ हाँ समझ आरती भावनाएं अंशत्रयम।
हम्म। तो अच्छा, आ, ये बात तो ठीक है।
व्यापार वाचित्वात् मतलब व्यापार क्या?
हम्म।
व्यापार क्या?
व्यापार यहाँ पर पुरुष की प्रवृत्ति, उत्साह, प्रयत्न, कृति, कृति भी कहते हैं उसको, नहीं समझे?
व्यापार वाचित्वात् ये कैसे
व्यापार वाचक होने से, क्योंकि आख्यात सामान्य, आख्यात माने तिंग, सामान्य माने संपूर्ण जो तिंग है वो व्यापार वाचित्वात माने व्यापार का वाचक होने के कारण वो व्यापार का चूंकि वाचक होता है, इसीलिए साच माने वह अर्थी भावना आख्यातत्व अंश के द्वारा कही जाती है। समझे कि नहीं? उच्यते माने कही जाती है, पियते माने पिया, दुह्यते दुहा जाता है।
जाता है।
समझ गए कि नहीं? उच्यते कही जाती है, क्योंकि आख्यात सामान्य जो है वो व्यापार का वाची होता है। समझ गए कि नहीं? त्वात माने होने से। अब कहते हैं सापी, सामान्य
सा यानी अर्थी भावना।
जो आर्थी भावना है उसको भी क्या होता है भाई?
अंशत्रयम अपेक्षते।
हाँ, उसको भी क्या होता है?
तीन अंशों की अपेक्षा होती है।
तीन अंशों की अपेक्षा होती है।
साध्य साधन इति
तो सापि माने आर्थी भावना अपि अंशत्रयम अपेक्षते, तीन अंशों की अपेक्षा करती है, साध्य साधन और इति कर्तव्यता। साध्य साधन और इति कर्तव्यता, तीन अंशों की उसको अपेक्षा होती है। तीनों अंशों का अभिनय कैसे करेंगे?
किम भावयेत्
किम भावयेत, केन भावयेत, कथम भावयेत। समझ गए कि नहीं? तो साध्य, साधन और इति कर्तव्यता। किम भावयेत ये क्या है? ये साध्य की आकांक्षा है। केन भावयेत ये साधन की आकांक्षा, कथम भावयेत ये,
इति कर्तव्यता की आकांक्षा।
तो इसका मतलब क्या है? किम भावयेत माने क्या करना है भाई?
फिर यानी क्या करें?
तो एक बात बताओ, पुरुष की प्रवृत्ति के बाद क्या होता है?
क्रिया होती है।
कौन सी क्रिया? यागादि क्रिया होती है।
यागादि क्रिया होती है।
पुरुष की प्रवृत्ति के बाद क्रिया होती है। कौन सी क्रिया होती है?
यागादि क्रिया।
यागादि क्रिया होती है। तो भैया वही ना करना है। तो साध्य के रूप में किसका अन्वय होगा बताओ?
यागादि।
याग आदि का अन्वय होना चाहिए।
स्वर्ग कब मिलेगा फिर?
लेकिन हाँ, आप यही तो बात है, ये बात समझ में आई कि नहीं?
यागादि रह जाएगा करता हुआ फिर स्वर्ग कब
ये तो प्रश्न उठेगा कि नहीं उठेगा बताओ?
हाँ।
तो बात यह है कि क्या पुरुष की प्रवृत्ति सिर्फ याग के लिए होती है? पुरुष के अंदर जो प्रवृत्ति है, उत्साह, प्रयत्न है, कृति है, वो सिर्फ याग के लिए, क्रिया करने के लिए होती है? तो प्रयोजन की सिद्धि के लिए भाई, तो उत्पन्न क्या करना है?
प्रयोजन की सिद्धि है। प्रयोजन
प्रयोजन। और किसके द्वारा उत्पन्न करेंगे? क्रिया करके।
क्रिया के द्वारा।
समझे कि नहीं समझे? तो आर्थी भावना यानी पुरुष की प्रवृत्ति क्यों होती है? उसके द्वारा क्या करना है हमको? याग नहीं करना है।
प्रयोजन
याग तो करना है, लेकिन याग के माध्यम से हमको प्रयोजन सिद्ध करना है, स्वर्ग उत्पन्न करना है।
प्रयोजन
बात समझ में आई कि नहीं? ऐसा देखो, होना किसका अन्वय चाहिए वैसे तो याग का। क्यों? उसका कारण भी है। उसका कारण यह है कि आपके पास एक पद है यजेत। क्या पद है? देखो लिख देता हूं, यजेत, ये पद है। अब यहां पर जो यज है और तो है, क्या है?
यज और
तो का अर्थ क्या है बताओ? ताकि दो अर्थ हैं कि नहीं?
क्या तो
एक तो शाब्दी भावना है और एक तो का अर्थ क्या है?
आरती
आर्थी भावना है। बताओ, दो अर्थ हैं कि नहीं? यहीं पर यज धातु है। यज धातु का अर्थ क्या है? याग है कि नहीं है? तो जब आर्थी भावना यानी पुरुष की प्रवृत्ति है, उसके जब साध्य की आकांक्षा होगी तो कौन उसमें अन्वित होगा? अरे भाई, यज के तो के किनारे जो यज है उसके द्वारा उपस्थित जो याग है उसी का ना अन्वय होना चाहिए। समझे कि नहीं समझे? किसमें? आर्थी भावना में। क्योंकि यजे तो, तो से ही तो आर्थी भावना निकली, तो तो के पास में कौन है? यज। यज का अर्थ क्या है? याग। उसी याग का ना अन्वय इसमें आर्थी भावना में होना चाहिए, लेकिन इसमें नहीं होता उसका अन्वय। क्यों? क्योंकि वो प्रयोजन नहीं भाई, उसको करना ही नहीं हमको, केवल केवल उसको करना है क्या? उससे हमारे इष्ट की सिद्धि हो जाएगी क्या? इसीलिए दूसरा जो पद है स्वर्ग कामः, क्या पद है? ये स्वर्ग कामः यजेत, है कि नहीं है? पूरा वाक्य तो यही है ना, यजेत स्वर्ग कामः। तो इसमें जो स्वर्ग कामः पद है उसका मतलब यद्यपि है स्वर्ग की कामना करने वाला पुरुष, क्या है?
स्वर्ग की कामना वाला पुरुष।
लेकिन हम उस पद की क्या कर लेंगे? लक्षणा कर लेंगे। उस स्वर्ग कामा पद की क्या कर लेंगे? और उसका अर्थ क्या कर देंगे? स्वर्ग। उसका अर्थ सिर्फ़ क्या कर देंगे? और फिर उस स्वर्ग का अन्वय कहाँ करेंगे हम जाकर के? आर्थी किस रूप में? आर्थी भावना में करें किस रूप में? साध्य के रूप में। कि स्वर्गम भावयेत। समझे कि नहीं? क्या करेंगे? आर्थी भावना से क्या उत्पन्न करना है? स्वर्ग उत्पन्न करना है। यद्यपि यजेत यहाँ पर तो प्रत्यय से निकली आर्थी भावना में अन्वय किसका होना चाहिए था? तो प्रत्यय की जो प्रकृति है, यज धातु, उसके अर्थ याग का अन्वय होना चाहिए था कि यागम भावेत, साध्य के रूप में याग का अन्वय, लेकिन ना, उसका नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो थोड़े हमको मुख्य प्रयोजन है, वो थोड़े करना हमको। क्या कोई क्रिया करने के लिए प्रवृत्ति पैदा होती है? नहीं भाई, स्वर्ग आदि फल फल उत्पन्न हो इसके लिए करता है, प्रवृत्ति आती है अंदर।
प्राप्ति के लिए।
तो स्वर्ग काम पद, यद्यपि स्वर्ग काम पद किसको कह रहा है? पुरुष को। स्वर्गम कामयते यह सा स्वर्ग काम पुरुष, स्वर्ग की कामना करने वाला पुरुष। लेकिन फिर भी हम स्वर्ग कामा शब्द की क्या करेंगे? लक्षणा करके उसका अर्थ सिर्फ़ कितना कर देंगे? स्वर्ग। अब फिर उस स्वर्ग का लक्ष्यार्थ जो स्वर्ग है उसका उसका हम क्या करेंगे? साध्य के रूप में हम इसमें अन्वय किसमें? आर्थी भावना में, प्रवृत्ति में। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? अब बात यह साध्य तो स्वर्ग सिद्ध हो गया कि साध्य क्या है? आर्थी भावना पुरुष की प्रवृत्ति का साध्य क्या है? स्वर्ग। तो फिर कैसे करेंगे, कैसे पाएँगे स्वर्ग को? क्या चाहिए उसके लिए? याग करना पड़ेगा भाई। तो याग जो था, जो यज धातु से उपस्थित याग था, यद्यप पहले उसको साध्य के रूप में आना चाहिए था, नहीं आया, लेकिन अब साधन के रूप में आ जाएगा कि याग के द्वारा स्वर्ग को हम करेंगे। तो याग क्या बन जाएगा अब? साधन। क्या बन जाएगा? तो साधन के रूप में किसका अन्वय होगा? ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
अच्छा हाँ।
ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
ठीक है।
चलो, वही लिखा है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? हम्म। तो अब पंक्ति देख लो। साध्य साधन इति कर्तव्यता किम भावेत, किन भावेत, कथम भावेत, तो इति तत्र साध्याकांक्षायाम, साध्य की आकांक्षा में, साध्य की आकांक्षा होगी कि नहीं होगी कि हमको करना क्या है? तो कहा स्वर्गादि तो फल, यही तो प्रयोजन है, यही तो सिद्ध करना है, तो यही साध्य है हमारा। साध्य मतलब जिसको हम करना चाहते हैं। तो
पहले साधन क्यों नहीं आता? साधन साध्य फिर
भाई पहले क्या करना है, फिर कैसे करना है?
यही नहीं है करना क्या है तो फिर कैसे करना है, किस बात, इस बात पर थोड़ी कोई विचार करता है। ये समझ गए कि नहीं? चलो तो साध्य की आकांक्षा में स्वर्गादि फल का साध्य के रूप में अन्वय होगा।
हम्म।
साध्य तो माने साध्य के रूप में अन्वय किसका?
स्वर्गादि
फल का। कहा? आर्थी भावना में।
आर्थी भावना में।
किसका अन्वय होगा?
स्वर्गादि फल साध्य साध्य रूप में।
स्वर्गादि फल का। किस रूप में होगा? साध्य के रूप में कि स्वर्गादि फलम भावयेत। आर्थी भावना के द्वारा स्वर्गादि फलम भावयेत।
भाव साध्य के द्वारा अन्वित होगा।
समझ गए कि नहीं? यानी स्वर्गादि फल साधिका आर्थी भावना। स्वर्गादि फल साधिका आर्थी भावना। यानी स्वर्गादि फल है साध्य जिसका ऐसी है भावना।
आर्थी भावना।
साधनाकांक्षा में कौन आएगा तो यागादि आ जाएगा, क्योंकि वो तो प्रत्यय के किनारे ही तो ये जो धातु थी, उसी तो उपस्थित याग था तो वो तो अब साध्य नहीं बन पाया, साधन बन जाएगा।
तो यही जाएगा।
तो साधन की आकांक्षा में यागादि जो है करण के रूप में अन्वित हो जाएगा। ये समझ गए कि नहीं? तो वैसे तो यहाँ भी शंका उठनी चाहिए कि वास्तव में क्या यागादि आर्थी भावना का करण है? यागादि करण है आर्थी भावना का?
आर्थी भावना का होना चाहिए।
वो आर्थी भावना का करण नहीं है। तो कैसे करण कैसे बनाया बनाना पड़ेगा? तो करणत्व वहाँ पर वही जो पीछे आया था, स्वभाव्य निर्वर्तकत्व। स्वा से लेंगे हम किसको? जो है यागादि को। और उसका भाव्य कौन होगा? यागादि से क्या पैदा हुआ? स्वर्ग। और उसी स्वर्ग का निर्वर्तक कौन हो रहा है? आर्थी भावना। ये बात समझ में आई कि नहीं?
स्वर्ग निर्वर्तक यानी उत्पन्न कराने वाला।
हाँ, निर्वर्तक माने संपादक। ये बात समझ में आएगी कि नहीं? जैसे या फिर स्वा, देखो, स्वा से हम पकड़ लेते हैं आर्थी भावना को। स्वा से आर्थी भावना का करण बनाना है किसको हमको? माने यागादि को। तो यागादि आर्थी भावना का करण माने उत्पादक है क्या? नहीं है। तो करणत्व रूप, यहाँ करणत्व किस प्रकार का लेंगे? वही जो जैसे ऊपर आया था ना, स्वभाव्य निर्वर्तकत्व। तो स्व से हम पकड़ेंगे आर्थी भावना को, और उसका जो भाव्य कौन है आर्थी भावना से क्या पैदा हो रहा है? स्वर्ग। और उसका निर्वर्तक कौन हो जाएगा? याग। नहीं समझे? देखो मैं बता रहा हूं, साधन की आकांक्षा में यागादि का करणत्व अन्वित करणत्व अन्वय होता है। करण माने क्या ले सकते हैं? उत्पादकत्व। ये उत्पादकत्व लेना अगर लोगे तो दिक्कत यह आ जाएगी कि ये जो यागादि है वो आर्थी भावना का उत्पादक नहीं है। आर्थी भावना यानी पुरुष की, हाँ,
प्रवृत्ति।
पुरुष की प्रवृत्ति। तो पुरुष की प्रवृत्ति का उत्पादक जो है, क्या वो यागादि है?
यागादि
नहीं है। यागादि थोड़े पुरुष के अंदर प्रवृत्ति पैदा करता है, स्वर्गादि प्रयोजन करता है अथवा शाब्दी भावना से होती है प्रवृत्ति।
तो स्वर्ग आदि करता
तो पुरुष की प्रवृत्ति का उत्पादक यागादि नहीं है, इसलिए करणत्व उत्पादकत्व उसमें नहीं बन सकता। तो कैसा करणत्व रहेगा? तो रहेगा स्वभाव्य
निर्वृत्ति
निर्वर्तकत्व। हाँ, भावकत्व कह लो, निर्वर्तकत्व, इसमें कोई दिक्कत नहीं। स्व से ले लेंगे पुरुष की प्रवृत्ति और उससे भाव्य या साध्य क्या है? स्व से पुरुष की प्रवृत्ति और उससे भाव्य माने साध्य कौन है?
प्रवृत्ति साध्य जो करा जा रहा है उसको।
उससे क्या सिद्ध हो रहा है पुरुष की प्रवृत्ति से? स्वर्ग।
हाँ।
और उसी साध्य का स्वर्ग का निर्वर्तक यानी निष्पादक कौन है?
यज्ञ।
यागादि। तो इसीलिए स्व से लेंगे पुरुष की प्रवृत्ति, उसका भाव्य साध्य होगा या हाँ स्वर्ग, और उसका निर्वर्तक कौन होगा? उसका निष्पादक होगा यागादि। तो स्वभाव्य निर्वर्तकत्व रूप जो करणत्व है वो करणत्व यहाँ पर हम यागादि में बन जाएगा। तो ऐसा करणत्व है स्वभाव्य। ये ऊपर भी आया था, वो ऊपर भी आया था यहाँ पर, आ, ये लिखा था ना, किंतु भावना ज्ञापकत्वेन अथवा शब्द भावना भाव्य निर्वर्तकत्वेन, ऊपर आया था कि नहीं? तो स्वभाव्य निर्वर्त, स्व माने वहां शाब्दी भावना पकड़ी थी और यहाँ स्व माने क्या लेंगे? तो आर्थी भावना से भाव्य कौन होगा और उसका स्वर्ग का निर्वर्तक कौन होगा? यागादि हो जाएगा। ये समझ गए कि नहीं? तो वही लिखा है कि स्व माने शाब्दी, वहां ऊपर आर्थी भावना पकड़ी थी, नहीं नहीं शाब्दी भावना, और उससे भाव्य और उसका निर्वर्तक इस प्रकार से वहां घटाया था, उससे भाव्य निकाला था हमने आर्थी भावना और उसका निर्वर्तक लिंगादि ज्ञान को।
शाब्दी भावना निकाला आरती भावना
और यहाँ पर हमने स्व से ले लेंगे आर्थी भावना, आर्थी भावना यहाँ पर, और उसका भाव्य साध्य हो जाएगा स्वर्ग और उसका निर्वर्तक निष्पादक हो जाएगा याग आदि।
भावना
समझे कि नहीं? क्योंकि आर्थी भावना से याग होता है, याग से स्वर्ग होता है, तो इस तरह से ये घट जाएगा।
आरती भाव अगर शाब्दी भावना में लगाई तो क्या होगा?
स्व से सार्थी शाब्दी भावना, उसका भाव्य हो गया आर्थी भावना और उसका निर्वर्तक है लिंगादि ज्ञान, तो लिंगादि ज्ञान करण बन जाता है, वहां भी घट गया। समझ गए कि नहीं? तो इस प्रकार से साधन की आकांक्षा में यागादि जो है वो करण के रूप में उसका अन्वय हो जाएगा। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो अर्थ निकलेगा यागेन स्वर्गम भावयेत। क्या अर्थ निकलेगा?
यागेन स्वर्गम भाव
यजेत का अर्थ क्या निकलेगा? यागेन स्वर्गम भावयेत।
स्वर्गम भावये।
ये समझ में आ गया। अब आती है इति कर्तव्यता आकांक्षा कि भैया किस प्रकार से करना है, केवल केवल याग करके तो होने वाला नहीं है। ये बात समझ में आई कि नहीं?
तो देखो, क्या है कि यहाँ पर तृतीय जो आकांक्षा है, इति कर्तव्यता की आकांक्षा, उसमें जो प्रयाजादि अंग जात है, जात मतलब संपूर्ण सब, जात माने क्या होता है?
हम्म, सब
सब या सभी कह लो, सभी अंग, प्रयाजादि सभी, वो जो है इति कर्तव्यता के रूप में उनका अन्वय।
होता है।
तो भैया प्रयाज प्रयाज से क्या लेना है? पाँच प्रयाज लेने हैं। कौन कौन से?
ईड़ो ईड़ो यजति ईड़ो यजति बर्हि तनुपातं यजति बर्हिर्यजति और ये
समिधो यजति समिधो यजति, फिर जोड़ लेना इसी प्रकार से तनून
ईड़ो यजति तनुपातं यजति
तनूनपातम यजति, फिर इडो यजति, बर्हिर यजति,
यजति। कितने हिसाब में पाँच हुए?
स्वाहाकारम
यजति।
यजति। समझ गए कि नहीं? तो समिधो यजति समिधो यजति, तनूनुपातम यजति, इडो यजति, बर्हिर यजति, स्वाहाकारम यजति। इन वाक्यों से पाँच प्रयाज जो है विहित किए गए हैं।
प्रयाज
अब प्रयाज आदि लिखा है, क्या लिखा है?
प्रयाज आदि।
आदि से क्या लेना है भैया? तो आदि से अनुयाज इत्यादि ले लेने हैं, जो याग के अनंतर होते हैं।
प्रयाज क्या होता है?
अनुयाज याग के अनंतर, हाँ पश्चात, याग के पश्चात।
अनंतर अनंत अनु पीछे।
ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो आदि से जो है अनुयाज इत्यादि ले लेने हैं, अनुयाज आदि ले लेने हैं। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो अनुयाज प्रयाज जो होते हैं वो पहले होते हैं और ये अनुयाज जो है पश्चात होते हैं। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? अब क्या है ये पाँच जो प्रयाज हैं, ये समिधो यजति, तनुपातम यजति, ईडो यजति, बर्हिर यजति, स्वाहा कारम यजति, ये पाँच जो याग हैं ये दर्श पूर्णमास के प्रकरण में कहे गए हैं। कहाँ कहे गए हैं?
दर्श पूर्णमास के प्रकरण
प्रकरण में कहे गए हैं और इनका कोई फल नहीं बताया गया है। फल किसका बताया गया है? दर्श पूर्णमास याग का फल बताया गया है कि दर्श पूर्णमासाभ्याम स्वर्ग कामो यजेत, दर्श पूर्णमास के द्वारा स्वर्ग की कामना करने वाला यज्ञ करे। अब यहाँ पर जो है फल किसका बताया गया है? दर्श पूर्णमास का। क्या वाक्य है?
दर्श पूर्णमासा मासा मास
दर्श पूर्ण मासाभ्याम
सर्वकामो यजेत।
स्वर्ग कामो यजेत। अब यहाँ पर ये दर्श पूर्णमासाभ्याम स्वर्ग कामो यजेत, यहाँ जो दर्श पूर्णमास याग है वो तो उसका तो फल स्वर्ग बताया गया है, ये समझ गए कि नहीं? उसका फल क्या है? स्वर्ग बताया गया है। तो दर्श पूर्णमास जो याग है उसका फल बताया है कि नहीं? तो जो जिसका फल बताते हैं वो होता है प्रधान। तो दर्श पूर्णमास याग कैसा याग है?
प्रधान याग
प्रधान याग है, समझे कि नहीं? जिसका फल बताया जाता है वो याग कैसा होता है? प्रधान होता है। लेकिन क्या केवल अकेला कोई प्रधान काम कर सकता है? उसके साथ में क्या होने चाहिए?
उसके सहकारी।
हाँ, उसके अंग, उसके उपकारक भी होने। तो अकेले अकेले दर्श पूर्णमास प्रधान फलों को संपन्न नहीं कर सकता, इसीलिए बात समझ में कि नहीं? तो और भी जो फलों को उत्पन्न करने वाले जो उसके अंग हैं, सहायक हैं, वो भी वहां पर होने चाहिए। अब बात यह है कि ये जो समिधो यजति तनुनुपातम यजति, ये भी उसी प्रकरण में कहे गए हैं, इनका कोई फल है नहीं। तो इनके विषय में आकांक्षा होती कि भैया इनका फल क्या है, नहीं जिज्ञासा होगी। अरे समिध याग, तनुनुपात याग इत्यादि का क्या होगा? फल को आकांक्षा होगी इनकी, इनको कि मेरा फल क्या है, मैं, हम सब किए तो जाएंगे लेकिन हमारा फल क्या है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? दर्श पूर्णमास को आकांक्षा होगी कि किसके द्वारा करना है, इनको आकांक्षा होगी क्या करना है, तो परस्पर मिल जाएंगे। दर्श पूर्णमास जाके बता देगा ये वाक्य स्वर्ग काम हुए जेते प्रकरण पढ़े गया है, ये कहेगा कि तुम्हारा फल क्या है, स्वर्ग है। और दर्श पूर्णमास को क, की, की माने कथम आकांक्षा होगी कैसे करना है स्वर्ग को, तो फिर ये सब जाकर के मिल जाएंगे कि इनके साथ में दर्श पूर्णमास के द्वारा स्वर्ग को उत्पन्न करना है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? तो ये परस्पर एक दूसरे को एक दूसरे की जरूरत भी है ना। जैसे ये समिधोजत इत्यादि जो प्रयाज अनुयाज इत्यादि हैं, इन सबको क्या जो किसकी जरूरत है? फल की। वो कहां से पता चलेगी? दर्श पूर्णमासाभ्याम स्वर्ग कामोजत इसके द्वारा। और दर्श पूर्णमासाभ्याम स्वर्ग कामोजत उसको किसकी जरूरत है? कथम की, कैसे करना है, अंग कौन से हैं, कहाँ है वो अंग। तो अंगों की आकांक्षा होगी तो वो इनके पास चला जाएगा, ये फल की आकांक्षा में वो इधर चले आएंगे, दोनों वाक्य मिलकर के एक वाक्य हो जाएंगे और अर्थ निकलेगा समिध इत्यादि जो प्रयाज उन अंगों के सहित दर्श पूर्णमास के द्वारा स्वर्ग काम को यज्ञ करना चाहिए, स्वर्गम भावयत याज्ञ स्वर्गम भावयत। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? यही इनका मिल करके परस्पर आकांक्षा होने के कारण परस्पर संबंध हो जाएगा, समझे कि नहीं? कि प्रयाज अनुयाज इत्यादि के द्वारा उपकार संपन्न हो गया है जिसका उपकृत कर दिया गया है जो दर्श पूर्णमास याग, उसके द्वारा स्वर्गम। ये समझ गए कि नहीं? तो ये प्रयाज आदि जो है वो इति कर्तव्यता के रूप में इनका अन्वय हो जाएगा। इति कर्तव्यता यानी कथम, कथम भावाकांक्षा कैसे करना है, तो ये जाकर के इनके उपकार के द्वारा करना है।
समझे कि नहीं? यानी पहले इनको भी करना है, इनके द्वारा उपकृत जो दर्श पूर्णमास है उसके द्वारा स्वर्ग को उत्पन्न करना है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? चलो, तो यानी कि अब अगर बोध होगा तो क्या होगा कि स्वर्गादि फल जो है वो भाव्य है, साध्य है। किसका? आर्थी भावना का। और उस आर्थी भावना में करण कौन है? यागादि करण है, यागादि करणिका। और प्रयाजादि उसमें क्या है? अंग है। तो प्रयाजादि अंग विशिष्टा अथवा प्रयाजादि इति कर्तव्यता का आर्थी भावना, पुरुष की प्रवृत्ति। समझ गए कि नहीं? और ऐसी जो पुरुष की प्रवृत्ति है वो है साध्य किसमें?
साध्यत्वेन स्वर्गं भावयेत्।
वो किसमें वो किसमें अन्वित हो रही है? साब्दी भावना में। तो ऐसी पुरुष की प्रवृत्ति रूप आर्थी भावना साधिका, लिंगादि ज्ञान करणिका और प्राशस्त्य अर्थवाद ज्ञाप्य प्राशस्त्य ज्ञान इति कर्तव्यता का शाब्दी भावना, ये जो है यजेत इत्यादि में बोध होगा। समझ गए कि नहीं? चलो,
समिधो इसका क्रम भी इसमें बताया है समिधो यजति पहले
ये समझ गए कि नहीं? हाँ, समिध याग है, फिर तनुपात है, इडो है, बर्हिर स्वाहाकारम। समझ गए कि नहीं? ये स्पष्ट हो गया कि नहीं? यजेत, यहां पर प्रकृति का अर्थ क्या है? ये जो धातु का, धातु ही तो प्रकृति, प्रकृति मतलब जिससे प्रत्यय आए उसका अर्थ क्या है?
यज याग
याग। तो प्रत्यय का अर्थ क्या है?
तो भावना आरती भावना
तो माने भावना, और वो भावना दो है, कौन कौन सी? आर्थी और शाब्दी।
आरती भावना शाब्दी भावना।
जिसमें आख्यात वाच्य क्या है?
आख्यातत्वेन साध्यत्वेन
आख्यात वाच्य भावना कौन सी है? आर्थी भावना।
आरती भावना और लिंग शाब्दी शाब्दी भावना।
लिंगार्थ क्या है? शाब्दी भावना। आर्थी भावना में फल प्रयोजन किस रूप में अन्वित होता है? साध्य के रूप में।
साध्य अच्छा हाँ साध्य के रूप में।
स्वर्गादि जो फल प्रयोजन है वो किस रूप में अन्वित होता है?
स्वर्ग हाँ। स्वर्ग आदि फल में साध्य
साध्य
साध्यत्वेन।
हाँ साध्यत्वेन
और यागादि जो धातु का अर्थ था, प्रकृति अर्थ जो था, वो करणत्वेन अन्वित होता है।
केन भावना
कथम भाव की आकांक्षा में,
इति कर्तव्यता प्रयाजादि।
हाँ, इति कर्तव्यता में प्रयाग प्रयाजादि जो संपूर्ण अंग हैं वो अन्वित होते हैं। शाब्दी भावना में साध्याकांक्षा में किसका अन्वय होता है?
साध्य आरती भावना।
अंगत्रयोपेता आया था ना, तीनों अंगों वाली शाब्दी आर्थी भावना का अन्वय होता है। और करणत्वेन किसका अन्वय होता है? लिंगादि ज्ञान का अन्वय होता है। और कथम भावाकांक्षा में, इति कर्तव्यताकांक्षा में
इति कर्तव्यता में उसकी वो पढ़ाई जो कर क्या बोलते हैं?
अर्थवाद ज्ञाप्य प्राशस्त्य ज्ञान का, अर्थवाद ज्ञाप्य प्राशस्त्य ज्ञान का अन्वय होता है।
प्राशस्त्यवाद ज्ञान। अर्थवाद ज्ञाप्य प्राशस्त्य
ये बात समझ में आ गई कि नहीं? <clears throat> तो जो बोध होगा ना, बड़ा लंबा बोध होगा।
देखो, बोध जो होगा, स्वर्ग कामः यजेत, इस वाक्य का बोध। स्वर्ग स्वर्ग फल साध्य, स्वर्ग फल साध्य
स्वर्ग फल साध्य आरती भावना है ये तो।
साध्य का
हाँ।
यागादि
हम्म, करणत्वेन करणिका प्रयाजादि अंगत्वम
करणिका प्रयाजादि अंगिका कह लो चाहे प्रयाजादि
अंगिका इति कर्तव्यता
प्रयाजादि, यहाँ दीर्घ कर लेना, प्रयाजादि कर लेना, प्रयाजादीति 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 कर्तव्यता का, ये हो गई आर्थी
आरती भावना आरती भावना।
या आर्थी भावना, माने जो आर्थी भावना। तादृश, ये ये आर्थी भावना तीनों अंगों वाली हो गई कि नहीं हो गई? तादृश
त्रयोंगोपेता
अंगत्रयोपेत आर्थी भावना भाव्यका और लिंगादि ज्ञान करणिका, लिंगादि ज्ञान करणिका और अर्थवाद ज्ञाप्य अर्थवाद ज्ञाप्य
प्राशस्त्य
प्राशस्त्य ज्ञान ज्ञान इति कर्तव्यता का, ज्ञानेति कर्तव्यता का,
निद्रा
कर्तव्यता का शाब्दी,
भावना।
समझ गए कि नहीं? ये जो है बोध हो रहा है यजेत स्वर्ग कामः से, इतना बड़ा इतना बड़ा बोध हो रहा है। ये समझ गए कि नहीं? कोई समस्या है इसमें? कोई समस्या है इसमें?
नहीं नहीं कोई समस्या नहीं बढ़िया।
चलो अब
अथ को वेद
अच्छा एक बात और भी है कि याग से सीधे स्वर्ग पैदा बीच में कुछ आता है, वो क्या होता है?
नहीं होता।
वो अपूर्व होता है। क्या होता है?
अपूर्व।
<clears throat> उसको नैयायिक लोग धर्माधर्म कहते हैं।
अपूर्व मतलब क्या?
अपूर्व बता तो रहा हूं, धर्माधर्म। नैयायिक लोग क्या कहते हैं उसको?
धर्माधर्म।
धर्म अधर्म कहते हैं।
अधर्म क्यों है? धर्म ही होगा ना स्वर्ग प्राप्त करवाता है।
नरक भी तो मिलता है कई बार,
यजेत से भी मिल जाएगा।
नहीं और भी वाक्य तो हैं वेद में। उसके बाद जो है उसको वैशेषिक लोग अदृष्ट कहते हैं। अदृष्ट माने भी क्या होता है? अपूर्व, धर्माधर्म।
अपूर्व कौन मीमांसक कहते हैं?
अपूर्व जो है उसको मीमांसक कहते हैं, धर्माधर्म नैयायिक कहते हैं, अदृष्ट ऐसा वैशेषिक कहते हैं उसको।
धर्माधर्म नैयायिक।
ये समझ गए कि नहीं?
सांख्य
और पुण्य पाप ये पौराणिक कहते हैं, वो तेव पृष्ठव्याह।
सांख्य वाले क्या कहते हैं?
ये समझ गए कि नहीं? चलो, वो कुछ भी कह लेते हैं। अब जब इतने शब्द मिल गए, अब हम क्या कहेंगे?
कुछ भी
कुछ भी कह लेंगे, क्या समस्या है?
अपूर्व
वैसे वो लोग भी धर्माधर्म बोलते हैं, नहीं समझे क्या बोलते हैं? हम्म,
ये करता क्या है ये अपूर्व?
स्वर्ग नरक देता है।
पहले याग करो, याग के बाद पैदा होगा अपूर्व
ये समझ गए कि नहीं? तो यागादि से क्या पैदा होता है? अपूर्व।
अपूर्व निर्धारित करता है कि क्या मिलेगा अब।
और क्या? अपूर्व मतलब अदृष्ट,
फल,
अपूर्व अदृष्ट अथवा धर्माधर्म अथवा
पुण्य, पाप,
पुण्य पाप अथवा प्रारब्ध कर्म। समझ गई कि नहीं? तो ये अपूर्व कहते हैं मीमांसक, अदृष्ट कौन कहते हैं? वैशेषिक, धर्माधर्म कौन कहते हैं? नैयायिक, पुण्य पाप कौन कहते हैं?
पौराणिक
पौराणिक, और प्रारब्ध कर्म कौन कहते हैं? वेदांती। चलो, ये बात स्पष्ट हो गई कि नहीं? ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
आ गई।
अब जो है वेद के लक्षण का विचार हमको करना है। अथ को वेदः, ये बात समझ में आ गई कि नहीं? वेद का वेद का स्वरूप क्या है, वेद का लक्षण, ये बात समझ में आ गई कि नहीं?
विचार
इति चेत, ऐसे प्रश्न पर उच्यते माने कहा जा रहा है, अपौरुषेयम वाक्यम वेदः, अपौरुषेयत्वे सति वाक्यत्वं वेदस्य लक्षणम। क्या?
ये क्या है ये?
अपौरुषेयत्वे सति अपौरुषेयत्वे सति वाक्यत्वम वेदस्य लक्षणम।
न्याय की है। वेद।
अगर केवल वाक्यत्वम कहते तो हमारे तुम्हारे वाक्य में भी
हाँ। वेद आ जाता।
लक्षण चला जाता तो हमारे तुम्हारे वाक्य भी वेद वाक्य होने लगते, वेद होने लगते।
यही होना चाहिए।
इसीलिए अपौरुषेयत्व सती जोड़ दिया।
पौरुषेयत्वे सति।
अपौरुषेयत्व का मतलब क्या है? किसी भी प्रमाण से उसमें पुरुष कृतत्व न मिले।
हम्म।
अपौरुषेयत्व क्या है?
पुरुष तत्व न हो उसमें।
अब बात समझ में कि नहीं? माने पुरुष कृतत्व ना हो, वो किसी हमको हमको प्रमाण ही नहीं मिल रहा है कि ये पुरुष के द्वारा बनाया गया है तो वो अपौरुषेय है। ये समझ गए कि नहीं? क्योंकि अविच्छिन्न गुरु शिष्य परंपरा के द्वारा वेद चला आ रहा है, कौन बनाया पता ही नहीं, कोई स्मर्यमाण उसका करता है ही नहीं। समझ गए कि नहीं? तो अपौरुषेय रहते हुए जो वाक्य हो वो वाक्य क्या कहलाता है? समझ गए कि नहीं? चलो, अगर केवल अपौरुषेय कहते कि जिसका कोई भी पुरुष करता, तो ऐसा तो आसमान भी होता, धरती के परमाणु भी हो जाते, ब्रह्म भी हो जाता, तो सभी में लक्षण चला जाने लगता।
न हो।
इसीलिए क्या जोड़ दिया? वाक्यम जोड़ दिया कि वाक्य भी होना चाहिए। तो अब धरती आसमान और ब्रह्म में जाएगा लक्षण, अब कहाँ जाएगा? सिर्फ अपौरुषेय वाक्य यानी वेद में ही जाएगा। समझ गए कि नहीं? सोचो, और वह जो वेद है, विधि मंत्र नाम ध्येय निषेध अर्थवाद भेदात, समझ गए कि नहीं?
पंचविध
विधि मंत्र नामधेय निषेध और अर्थवाद के भेद से पांच प्रकार का। तो ग्रंथ का मुख्य काम क्या है? इन पांच प्रकार के वेद के भेदों का निरूपण।
करना।
अर्थवाद पहले विधि का निरूपण करेंगे, फिर मंत्र का। विधि का निरूपण बड़ा लंबा चलेगा, फिर थोड़ा सा मंत्र का निरूपण आएगा, थोड़ा सा नामधेय का, फिर थोड़ा सा निषेध का, और फिर अर्थवाद का, अत्यंत थो, बहुत थोड़ा सा अर्थवाद का, और फिर ग्रंथ हो जाएगा समाप्त।
विधि विधि है पूरी समाप्त। विधि ही है इसमें अस्सी प्रतिशत तो।
तो विधि ही विधि चलेगी अब बहुत विस्तार से, समझ गई कि नहीं?
तभी उन्होंने भी चोदना लक्षण और तो वेद विधि कह दिया था क्या?
वही तो मुख्य रूप से विधि कह दिया, क्योंकि और तो सब उसी संबद्ध हैं और वो छोटे मोटी चीजें हैं, विधि ही बहुत व्यापक है।
विधि जान लो बस हो गया।
समझ गई कि नहीं? तो विधि मंत्र नामधेय निषेध, अब इनका लक्षण अलग अलग से बताने की जरूरत है नहीं। क्यों? क्योंकि विस्तार से सभी का प्रत्येक का लक्षण और निरूपण भेद सब बढ़िया से बताया जाएगा। तो सबसे पहले जो है क्या है? विधि है। यद्यपि करना ये नहीं चाहिए, करना ये चाहिए छोटी छोटी चीजों का निरूपण पहले कर देना चाहिए, सूची कटाहन न्याय से, समझे कि नहीं? लेकिन शुरू किसका कर दिए? विधि का। अब आदमी विधि पढ़ते पढ़ते ही हो जाए परेशान, लेकिन कोई नहीं, छोटा ही ग्रंथ है, जैसे चाहो वैसे करो। तो तत्र अज्ञातार्थ
अज्ञातार्थ ज्ञापको वेद
उसका कारण भी है कि जितने भी वेद के भेद हैं उन सब में मूल है विधि, क्योंकि आगे जो भी आएँगे वो विधि से ही जुड़े हुए होंगे। समझे कि नहीं समझे? क्योंकि जो मंत्र है वो विधि संवेत माने जो क्या है, यागादि में संवेद द्रव्य देवता, अब यागादि कौन बताएगा? विधि बताएगा। द्रव्य देवता सब इधर विधि सूत्रों से बने विधि वाक्यों से ही पता चलेंगे, तो तो पता ही नहीं चलेगा मंत्र क्या कहना चाह रहा है, समझे कि नहीं?
कुछ नहीं।
ऐसे ही अर्थवाद इत्यादि जो है किसका प्राशस्त्य निंदा करेंगे? विधि बोधित यागादि की ही तो प्राशस्त्य निंदा आदि होती है। ऐसे नामधेय किसका नाम रखेंगे, निषेध किसका निषेध करेंगे? विधान ही नहीं करोगे तो निषेध किसका होगा? नामधेय क्या करता है? याग के विशेष नाम रखता है। अब याग ही नहीं पता चलेगा बिना विधि के, तो इसीलिए विधि को तो हमको पहले बताना ही, और विधि को जब बताएँगे तो अच्छे से बताएँगे ताकि कहीं भी कुछ भी कुछ भी समझना हो तो समझ में आसानी से आ जाए। बाद की चीजें भी तभी समझ में आएँगी जब विधि का विस्तार से निरूपण करेंगे। समझ गए? चलो, तो विधि की मीमांसा अब यहाँ पर कर रहे हैं, विधि का विचार। तत्र इन पाँच भेदों में, तत्र माने इन पाँच भेदों में अज्ञातार्थ ज्ञापको वेद भागो विधि, जो अज्ञात अर्थ का ज्ञापक होता है, ऐसा जो वेद का भाग है वो क्या होता है? विधि होता है। अज्ञात का मतलब क्या है? अज्ञात यानी अप्राप्त, अज्ञात माने अप्राप्त, जो कहीं से पहले से प्राप्त न हो। अज्ञातश्चासौ अर्थः अज्ञातार्थः, जो कहीं से भी प्राप्त, ऐसे अज्ञात अर्थ को ज्ञापन कराने वाला यानी बोध कराने वाला बोधक, ऐसे अप्राप्त अर्थ का जो बोधक वेद का भाग माने वेद का हिस्सा, उसी हिस्से को हम क्या कहते हैं? विधि कहते हैं। यानी अज्ञातार्थ ज्ञापकत्वम विधित्वम या विधेर लक्षणम। समझ गए कि नहीं? अज्ञातार्थ ज्ञापकत्वम वेद भागत्वम विधित्वम।
वेद भागो विधि
तो अज्ञातार्थ का ज्ञापक हो ऐसा वेद का भाग विधि होता है। अज्ञात माने अप्राप्त, किसी भी अन्य के द्वारा जो सिद्ध न पता हो, हमको किसी भी अन्य प्रमाण के द्वारा, जैसे अग्निहोत्रम जुहुयात स्वर्ग कामः, यह विधि क्या करती है? माने स्वर्ग के प्रयोजन से अग्निहोत्र का विधान करती है पुरुष को उद्देश्य करके। तो क्या यहाँ पर किसी अन्य वाक्य ने, किसी अन्य प्रमाण ने क्या आपको अग्निहोत्र करने के लिए बताया है? नहीं बताया। सिर्फ यही एकमात्र प्रमाण है, विधि है, यही एकमात्र वाक्य है जो अप्राप्त अर्थ को, अज्ञात अर्थ को बता रहा है। इको एणचि है, वहाँ वेद भाग वाला हिस्सा नहीं जाएगा, लेकिन विधि सूत्र वो भी है, वो भी अज्ञातार्थ ज्ञापक है। इक के स्थान पर यण करना और किसी ने किसी भी प्रमाण से सिद्ध न किसी ने बोला है, न हमने देखा है, कुछ नहीं है। प्रत्यक्षादि प्रमाण किसी भी प्रमाण से सिद्ध नहीं है, किसी भी अन्य मान से, प्रमाण से नहीं सिद्ध है। तो अज्ञात अर्थ को उस ज्ञापन करने वाला, बताने वाला जो वेद भाग होता है, वही विधि होता है, या जो कोई भी हो वो विधि कहलाता है। समझे कि नहीं? और जो अज्ञात अर्थ होता है वो विधेय कहलाता है, ये भी ध्यान देना। जो अज्ञात अर्थ होता है, अप्राप्त अर्थ होता है, वो क्या कहलाता है? विधेय। विधेय कौन होता है? जो अज्ञात अर्थ हो, और उस विधेय का जो बोधक होगा वही विधि होगा। नहीं समझे? अज्ञात अर्थ को अप्राप्त अर्थ जो होता है वो क्या होता है? विधेय होता है। और जो प्राप्त अर्थ होता है, जो
प्राप्त हो गया वो।
अगर कोई प्राप्त हो गया, अगर कोई यानी ज्ञात हो गया, तो वो क्या हो जाता है?
प्राप्त हो गया।
उद्देश्य हो जाता है।
अच्छा।
वो क्या हो जाता है? उद्देश्य हो जाता है। और जो अप्राप्त अज्ञात अर्थ होता है वो विधेय होता है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं? चलो, कहते हैं सोच, वो जो विधि भाग है वो तादृश प्रयोजनवत अर्थ विधानेन अर्थवान, यानी वह तादृश माने उस प्रकार के तादृश प्रयोजनवत, यानी उस तादृश माने उस प्रकार के प्रयोजन वाला होता है। उस प्रकार के,
प्रयोजन वाला।
किस प्रकार का प्रयोजन? जो प्रमाणांतरेण अप्राप्त हो। किसी भी अन्य प्रमाण, प्रमाणांतर कहते हैं दूसरा प्रमाण, प्रमाणांतर यानी अन्य प्रमाण से जो अप्राप्त हो, ऐसे प्रयोजन वाले, ऐसे प्रयोजन वाला जो होता है वही क्या होता है?
अन्य प्रमाण।
विधि होता है। नहीं समझे? माने विधि जिस प्रयोजन को बताता है वो प्रयोजन अन्य किसी भी प्रमाण से सिद्ध होने वाला, जैसे अग्निहोत्रम जुहियात स्वर्ग काम, यहीं पर स्वर्ग रूपी प्रयोजन वाला ये जो विधि है अग्निहोत्रम जुहियात स्वर्ग काम, अग्निहोत्र होम के द्वारा स्वर्ग उत्पन्न करना चाहिए, क्या ये किसी भी अन्य प्रमाण से सिद्ध है? किसी भी अन्य वेदवाक्य से सिद्ध है? नहीं है। तो इसीलिए सच माने और वह विधि जो है तादृश प्रयोजन वाले, तादृश यानी उस प्रकार का जो किसी अन्य से प्राप्त, तादृश माने होता है उस प्रकार का, किस प्रकार का? जो किसी अन्य से प्रमाणांतर से प्राप्त, इस प्रकार के जो प्रयोजन वाला, प्रयोजन यानी स्वर्गादि प्रयोजन, स्वर्गादि, अरे भाई स्वर्गादि लिखाना आदि मतलब का सब कुछ, कोई दिक्कत?
स्वर्गादि ही प्रयोजन अन्य कोई
तो तादृश माने प्रमाणांतर से अप्राप्त जो प्रयोजन है स्वर्गादि प्रयोजन है, ऐसे स्वर्गादि प्रयोजन वाले अर्थ, स्वर्गादि प्रयोजन वाला अर्थ यागादि, यागादि, स्वर्गादि प्रयोजन वाला अर्थ कौन हो गया?
अर्थ अर्थ यानी
उस यागादि का विधान करता है विधि। भाई वेद वाक्य क्या करता है? अग्निहोत्र याग का विधान करता है, अग्निहोत्र होम का विधान करता है। कहीं होम होगा, याग होगा, दान होगा, कई कई तत्त क्रियाएं होंगी। तो तादृश प्रयोजन वाले, स्वर्गादि प्रयोजन वाले जो प्रमाणांतर से अप्राप्त है इसे, क्योंकि स्वर्ग की सिद्धि, आप बताओ स्वर्ग की सिद्धि क्या प्रत्यक्ष प्रमाण से हो सकती है?
अर्थवान अर्थवान हो नहीं हो सकता।
तो वो सिर्फ कौन बताएगा? ये वाक्य ही बता रहा है।
हाँ।
इस वाक्य के अलावा कोई बताने वाला है? कोई नहीं है। तो इसीलिए प्रमाणांतर से जो अप्राप्त है, असिद्ध है, अज्ञात है, ऐसे स्वर्गादि प्रयोजन वाले जो अर्थ है, यागादि, उसका विधान करता है और विधान करके वो अर्थवान माने सार्थक होता है। क्या होता है?
सार्थक।
सार्थक होता है अथवा सफल होता है, तभी वो सफल होता है।
नहीं होता।
ये बात समझ में आई कि नहीं? तादृश में क्या लेना है? तो यादृशंच अर्थम प्रमाणांतरेण अप्राप्तम। तादृश में यादृश भी चाहिए कि नहीं चाहिए? कि तादृश माने यादृश जिस प्रकार का जो अर्थ है, अर्थ माने प्रयोजन है, अर्थ माने फल, फल प्रयोजन, अर्थ माने क्या? प्रयोजन, स्वर्ग आदि।
तादृश प्रयोजनवद अर्थ
तादृश प्रयोजन वाला अर्थ, यानी तादृश प्रयोजन में कैसा प्रयोजन चाहिए? यादृशम च अर्थम प्रमाणांतरेण अप्राप्तम, जो अर्थ प्रमाणांतर से प्राप्त ना हो, जो अर्थ माने फल प्रयोजन प्रमाणांतर दूसरे किसी प्रत्यक्षादि प्रमाण से सिद्ध, क्या स्वर्ग प्रत्यक्ष प्रमाण से सिद्ध है?
न हो नहीं है।
तो ऐसे यादृश जो अर्थ प्रमाणांतर से सिद्ध नहीं, ऐसे तादृश प्रयोजन स्वर्गादि प्रयोजन वाले अर्थ यागादि को विधान करके वह अर्थवान माने सार्थक सफल होता है विधि।
तादृश वाली
समझे कि नहीं?
हम्म।
अर्थवान का मतलब क्या है?
अर्थवान सार्थक
सार्थक, सफल। समझ गए कि नहीं? तो यथा जिस प्रकार से अग्निहोत्रम जुहियात,
स्वर्ग काम।
ये समझ में आ गया कि नहीं?
अच्छा यहाँ पे अग्निहोत्रम जो होती भी कर सकते हैं।
जो वाक्य है भी पहले वही देख लेते हैं। तो अग्निहोत्रम जुहियात ये क्या है?
स्वर्ग काम।
ये अधिकार विधि है, ठीक है।
अधिकार विधि क्या होती है?
और एक है अग्निहोत्रम जुहोती, ये एक अलग उत्पत्ति विधि है। इनके बारे में भी धीरे धीरे पता चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है।
चलता है।
ये बात समझ में आ गई कि नहीं? ये अर्थवान समझ आ रहा है कि नहीं? सार्थक होता है, क्योंकि जो प्रमाणांतर से अप्राप्त अर्थ है, अभी बता, अर्थ माने फल प्रयोजन, उसको ही बता करके जो विधि होती है वही सार्थक होती है, अन्यथा विधि क्या हो जाती है?
निरर्थक हो जाता है।
क्योंकि जो चीज पहले से पता उसको बताना क्या है, व्यर्थ ही है। चलो, अग्निहोत्रम जुया स्वर्ग काम है, ये अधिकार विधि है, और एक अग्निहोत्रम जुहोती भी है, और वो क्या है? उत्पत्ति विधि है, वो दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो अग्निहोत्र है ये कर्म का नाम है। क्या है?
कर्म का
कर्म। कर्म क्या है? होम कर्म है। कर्म क्या है? उस होम रूपी कर्म का ये क्या है? नाम, मतलब नामधेय है। नामधेय, आगे आप आगे आप नामधेय शब्द का प्रयोग सुनेंगे, ये समझ गए कि नहीं?
नाम ध्येय
तो यथा जिस प्रकार से अग्निहोत्र, अग्निहोत्र क्या है?
नामधेय।
होम रूपी कर्म का ये क्या नाम है, नाम को ही हम नामधेय कहते हैं। ये समझ गए कि नहीं? चलो, यहाँ पर स्वर्ग काम जो पुरुष है उसकी लक्षणा कर लेते हैं, हम आपको पहले ही बता चुके हैं। किसमें? स्वर्ग में। स्वर्ग काम की लक्षणा किसमें कर लेते स्वर्ग।
स्वर्ग काम मतलब क्या है?
स्वर्गम कामयते यह सह स्वर्ग काम पुरुष।
पुरुष
जो स्वर्ग को चाहता है उसको कहते स्वर्ग काम पुरुष, स्वर्ग की कामना करने वाला मनुष्य। और जब हम स्वर्ग की लक्षण, स्वर्ग काम की लक्षणा कर लेते स्वर्ग में, तो स्वर्ग काम का अर्थ हो जाता है स्वर्ग। तो स्वर्ग को उद्देश्य करके
स्वर्गम उद्देश्य।
अग्निहोत्र संज्ञक जो होम है, अग्निहोत्र जो होम है, उस होम का यहाँ पर विधान किया जा रहा है।
संज्ञक हो। जुहियात मतलब
अग्निहोत्रम जुयात, अग्निहोत्र होमेन इष्टम भावेत।
जुहियात मतलब
हवन करना, जुयात माने हवन करे। अग्निहोत्र नामक होम का हवन
हम्म, करे।
करे।
माने कि ये बात प...
प्राप्ति के लिए।
हाँ ये समझ में आ गई कि नहीं? तो ये जो विधि है ये अग्निहोत्र को उद्देश्य कर, स्वर्ग को उद्देश्य करके अग्निहोत्र कर्म का विधान, अग्निहोत्र नामक हाँ होम का विधान यहाँ पर किया जा रहा है।
कर रही है। याग का विधान। होम और याग में कोई फ़र्क है क्या?
हाँ वैसे मैं पढ़ा ये पढ़ा कि याग जो खड़े हो
याग और होम में सामान्य रूप से कोई अंतर नहीं है। चलिए तो ये बात समझ में आ गई कि नहीं कि यहाँ पर जो अग्निहोत्र है वो मानांतर यानी किसी अन्य प्रमाण के द्वारा प्राप्त है। अग्निहोत्र किसी भी अन्य प्रमाण के द्वारा प्राप्त क्या अप्राप्त है?
नहीं है अप्राप्त।
अप्राप्त माने अज्ञात। क्या ज्ञात नहीं है हमको पहले से? ये ज्ञात नहीं है कि अग्निहोत्र होमे कृते स्वर्गो भवति।
स्वर्ग प्रयोजन होम
अग्नि अग्निहोत्र होमे कृते स्वर्गो भवति, अग्निहोत्र होम करने पर स्वर्ग मिलता है, ये बात हमको पहले से प्राप्त किसी भी अन्य प्रमाण के द्वारा ज्ञात।
स्वर्गम भावये।
नहीं थी।
मानांतर माने अन्य प्रमाण, अंतर माने होता है दूसरा और मान का मतलब होता है प्रमाण। मान माने क्या होता है?
मतलब
अंतर माने दूसरा और मान माने प्रमाण। तो किसी अन्य प्रमाण के द्वारा ये बात प्राप्त अज्ञात, प्राप्त माने ज्ञात नहीं थी, अप्राप्त थी, अज्ञात थी। समझ गई कि नहीं? तो इस प्रकार से जो अप्राप्त है कौन? होम। कि स्वर्ग प्रयोजनवत होम, स्वर्ग प्रयोजन वाला कौन है? यानी अग्निहोत्र होम करते स्वर्ग रूपी प्रयोजन प्राप्त होता है। इस प्रकार का हमको पहले से ज्ञात, तो अज्ञात जो स्वर्ग प्रयोजन वाला होम है, ऐसे होम को विधत्य माने विधान करता है। कौन? ये विधि। कौन विधान करता है? कौन सा विधि? अग्निहोत्रम जुहिया स्वर्ग काम। तो इसका अर्थ क्या निकलता है भैया? जुहियात में हु धातु है। क्या है?
धातु।
हु धातु का अर्थ है होम। क्या अर्थ है?
का होम।
होम अर्थ है। और जुहियात में तो भी है, ता का अर्थ क्या है? भावना। ता का अर्थ क्या है? जुहियात है तो भी है और जुहियात में होम भी है। समझ गए कि नहीं? आख्यात भी है और धातु भी है। धातु का अर्थ क्या है? होम। और प्रत्यय का अर्थ क्या है? आख्यात का अर्थ क्या है? भावना। यद्यपि यहाँ दो भावनाएँ हैं, कौन कौन सी?
कौन कौन सी?
शाब्दी
शाब्दी और आर्थी दोनों हैं, लेकिन हम अभी एक भावना को लेकर के बात करेंगे। तो उसमें, उस भावना में, उस कोई एक ले लेते हैं भी पहले, तो एक भावना पकड़ लेते हैं।
कौन सी वाली लेंगे हम?
तो अग्निहोत्रम जुहियात सुरकामः, तो यहाँ पर क्या होगा, जो धात्वर्थ होम है वो उसका करण के रूप में अन्वय होगा, याग का उसका किस रूप में अन्वय होगा? करणत्वेन अन्वय होगा, समझे कि नहीं? तो होमेन भावयेत, होमेन भावयेत, अग्निहोत्रम अग्निहोत्र होमेन भावयेत, किम भावयेत? स्वर्गम भावयेत। स्वर्ग काम की लक्षणा कर ली हमने किसमें? स्वर्ग में। और अग्निहोत्र जो है उसका हमने अभेदेन अन्वय कर दिया किसमें? होम में, कि जो अग्निहोत्र है वही क्या है? होम है। उसी होम के द्वारा हम स्वर्ग को उत्पन्न करें, तो अग्निहोत्र होमेन स्वर्गम भावयेत। समझ में आ गया कि नहीं? यहाँ हु धातु, हु धातु का अर्थ क्या था? होम। अग्निहोत्र को हमने उसी में जोड़ दिया अभेद रूप से, जैसे नील जो है वही घट है, वैसे ही अग्निहोत्र रूपी, अग्निहोत्र रूपी के द्वारा स्वर्गम भावयेत, स्वर्ग को उत्पन्न करना चाहिए। तो अग्निहोत्र होमेन स्वर्गम भावयेत, समझे कि नहीं? ये बात समझ में आ गई? केन भावयेत? अग्निहोत्र होमेन किम भावयेत? स्वर्गम भावयेत। ये जो है वाक्यार्थ बोध यहाँ पर हो जाता है, समझ गए कि नहीं? <clears throat> इसी को हम क्या कहते हैं? अपूर्व विधि कहते हैं। ये बात भी ध्यान देना,
पूर्व विधि। अपूर्व
अपूर्व विधि क्यों कहते हैं?
क्यों?
क्योंकि इसमें अपूर्व का विधान हो रहा है। अपूर्व मतलब जो पहले से पूर्व से ज्ञात कुछ नया है।
पूर्व तो अपूर्व
क्या हमको पहले से अग्निहोत्र का ज्ञात ज्ञान है?
अपूर्व तो अभी तो लाभ
वो अपूर्व अलग चीज थी। यहाँ अपूर्व विधि मतलब जो पूर्व से प्राप्त ना हो, इस प्रकार का विधान हो, वो वो विधि किसको कहते, उस उस विधि क्या कहते हैं? अपूर्व विधि कहते हैं। समझ गए कि नहीं? <clears throat> चलिए अब यहाँ पर जो है, अब आती है आगे अपूर्व विधि के बाद आती है गुण विधि। तो उस गुण विधि को हम लोग क्या करेंगे, अगले पाठ में देख लेंगे। इसमें गुण विधि आएगी, फिर क्या आएगी? विशिष्ट विधि। विशिष्ट में क्या रहेगा? गुण का भी विधान रहेगा और, और हाँ किसी अन्य का भी, दो हो माने गुण और याग प्रधान का। गुण मतलब होता है गौण, और फिर क्या आता है? प्रधान। तो गुण और प्रधान दोनों का विधान रहेगा, समझ गई कि नहीं? तो दोनों का विधान रहेगा विशिष्ट विधि में। <clears throat> विशिष्ट विधि में दोनों का विधान दो तरीके से कर सकते हैं, या तो वाक्य भेद करके या मत्वर्थ लक्षणा करके। तो हम क्या कर लेंगे लाघव के लिए? मत्वर्थ लक्षणा कर लेंगे, क्या नहीं करेंगे, क्योंकि वाक्य भेद में दोष ज्यादा होते हैं, गौरव होता है, इसीलिए हम क्या कर लेंगे, मत्वर्थ लक्षणा करेंगे। बात समझ में आएगी कि नहीं? चलो, तो इन सब बातों की चर्चा हम लोग अगले पाठ में कर लेंगे। इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। सर्वेभ्यो नमो नमः।